हाय एवरीवन, तो आज हम बात करते हैं class10 के रिड्यूस Syllabus के बारे में, ठीक है, जो CBSE ने 2020-21 के लिए किया है, ठीक है। ये हमेशा के लिए नहीं है, आपको बता दूँ मैं, ये केवल इस सेशन के लिए है जो आपका चल रहा है। ओके, हम बात करेंगे पहले जो chemistry में पोर्शन हुआ है डिलीट, उसके बारे में, उसके बाद बायो, उसके बाद फिजिक्स, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं chemistry पोर्शन जहाँ पे टॉपिक रिमूव हुए हैं। ओके, हमारे पास पहले 5 चैप्टर होते थे, अब भी 5 चैप्टर ही है, ठीक है। कोई चैप्टर पूरा का पूरा डिलीट नहीं किया गया है CBSE में, जिस Syllabus में। चैप्टर फर्स्ट था हमारे पास chemical reaction and equation, chemical reaction and equation, इसमें आपको कोई चेंज नहीं है, जैसा था चैप्टर ऐसा ही है, कोई भी टॉपिक इसमें से रिमूव नहीं किया गया है। चैप्टर सेकंड की बात करते हैं, एसिड्स, बेसेस एंड सॉल्ट, यहाँ से भी कोई टॉपिक रिमूव नहीं किया गया है, दोनों चैप्टर जो के तो है। और जो चैप्टर फर्स्ट है ये तो chemistry का बेस है। चैप्टर फर्स्ट है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, यहाँ पे आप केमिकल रिएक्शन का टाइप सीखते हो, किस टाइप की एडिशन है, डिस्प्लेसमेंट है, डबल डिस्प्लेसमेंट, इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे आप एसिड बेस के बारे में पढ़ते हो, पीएच के बारे में आप यहाँ पढ़ते हो, है ना, ठीक है। कोई डिलीट नहीं किया यहाँ पे टॉपिक। फिर बात करते हैं चैप्टर थर्ड की, metal and non metals, metals and non metals. यहाँ पे आपका जो पहला टॉपिक रिमूव किया गया है बेसिक मेटलर्जिकल प्रोसेस। मैं आपको बता दूं एक बात, class 12th में चैप्टर 5 है general principle and process of isolation of elements, मतलब कि वहाँ पे क्या पढ़ाया जाता है जनरल प्रिंसिपल और प्रोसेस में, मेटल्स की रेस्पेक्टिव, मेटल्स को उनकी रेस्पेक्टिव ओर्स और मिनरल्स से एक्सट्रैक्शन करते हैं हम उनका। यहाँ पे भी हम आपको यही बताते थे, लेकिन यहाँ पे पोर्शन ज़्यादा नहीं होता था। यहाँ पे जो पोर्शन है बेसिक मेटलर्जिकल प्रोसेस ज़्यादा नहीं होता था, थोड़ा ही होता था। जैसे कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम, जिंक, इस तरीके से हम उनकी और O R E, O R वाला और नहीं, उनकी ओर्स और मिनरल्स है, अ, मतलब कोई जिंक की ओर है या फिर, अ, अ, कॉपर की ओर या मिनरल है, वहाँ से एक्सट्रैक्शन कॉपर का हम कैसे करेंगे ये बताते थे आपको यहाँ पे हम बेसिक मेटलर्जिकल प्रोसेस में। लेकिन अब आपका चैप्टर ही रिमूव हो गया है, सॉरी टॉपिक रिमूव हो गया है, अब आपको ये नहीं पढ़ाया जाएगा, ठीक है। फिर बात करते हैं हम कोरोजन एंड इट्स प्रिवेंशन की। देखिए बहुत ही, अ, बहुत ही कॉमन टॉपिक है, आप सेवन्थ एट्थ में पढ़ते होंगे, ठीक है, आपने पढ़ा भी होगा corrosion and its prevention. Corrosion क्या होता है और इसको, इसका बचाव हम कैसे कर सकते हैं, ये भी ख़त्म कर दिया CBSE ने, ध्यान दीजिए। अम, फिर हमारे पास है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड। देखिए यहाँ पे बहुत बड़ा चेंज है, आप देख भी रहे होंगे काफ़ी सारे टॉपिक है जो रिमूव कर दिए गए हैं, ठीक है। बहुत बड़ा चेंज किया है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में। ये आता है बच्चों ऑर्गेनिक chemistry में आता है चैप्टर ये, ये आता था ऑर्गेनिक chemistry में, ठीक है। कार्बन जो हम पढ़ते हैं, कार्बन कंपाउंड पढ़ते हैं, हम ऑर्गेनिक chemistry में पढ़ते हैं, ठीक है। chemistry को भी हम मेनली तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, फिजिकल chemistry, इनऑर्गेनिक chemistry और ऑर्गेनिक chemistry. तो उसको ऑर्गेनिक chemistry में पढ़ते थे। यहाँ से बहुत सारा जो मटेरियल है आपका, बहुत सारे टॉपिक है वो उड़ा दिए गए हैं। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले आपका nomenclature of carbon compound containing functional group. पहली बात, नोमेनक्लेचर जो हम करते थे इसका आईयूपीएसी सिस्टम के अकॉर्डिंग करते थे। जो हम इसका नोमेनक्लेचर करते थे कार्बन कंपाउंड्स का, वो करते थे आईयूपीएसी सिस्टम के according. International Union of Pure and Applied Chemistry, full form है आईयूपीएसी की। जो फंक्शनल ग्रुप है हमारे पास किनका करते थे, हेलोजेंस का। हेलोजेंस मतलब F C L B R I, alcohol means O H group जहाँ पर आता है, ठीक है। कीटोन्स जहाँ पे आता है कौन सा ग्रुप, सी ओ ग्रुप, ठीक है। यहाँ पे एल्डिहाइड कौन सा ग्रुप आता था, यहाँ पे सी एच ओ, यहाँ पे आता था आपका C H O. Alkane single bond वाले, एल्काइंस ट्रिपल बॉन्ड वाले, ठीक है। फिर हम difference between saturated hydrocarbon and unsaturated hydrocarbon. Saturated hydrocarbon means जिनमें सिंगल सिंगल बॉन्ड होता था, अनसैचुरेटेड मीन्स जिनमें डबल या ट्रिपल बॉन्ड होते थे। खत्म कर दिया। Chemical properties of carbon compounds, chemical properties carbon carbon compound खत्म कर दिया, जैसे कि जलाना हो गया, कंबशन, उसका ऑक्सीडेशन, एडिशन रिएक्शन, ठीक है, एंड सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ऐसी है जैसी आपकी होती चैप्टर फर्स्ट में पढ़ते हो ना डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, यहाँ पे कार्बन कंपाउंड में होती थी कुछ इसी तरह की, ठीक है। Ethanol and ethanoic acid, alcohol है, ठीक है, ये क्या है, एसिटिक एसिड, जिसको आप सिरका भी बोलते हो। एथेनॉल एंड एथेनोइक एसिड जो थे, इनकी हमारे पास जो कट किया है वो कट किया है only properties and uses, only properties and uses खत्म कर दिया। कहने का मतलब हमारे पास इनकी स्ट्रक्चर भी है हमारे पास, हम इनकी स्ट्रक्चर है और इनको ये प्रिपेयर कैसे होते हैं यहाँ भी हम पढ़ेंगे, क्योंकि हमारे पास खत्म क्या है, only properties, only properties and uses कैसे बनते हैं हम पता करेंगे, स्ट्रक्चर पता करेंगे, ठीक है। सोप्स एंड डिटर्जेंट खत्म कर दिया, टॉपिक होता था आपके यहाँ पे सोप्स एंड डिटर्जेंट खत्म कर दिया पूरा का पूरा, ठीक है। फिर हम बात करते हैं चैप्टर फाइव और जो लास्ट चैप्टर होने वाला है chemistry का आपका, इसका नाम है periodic classification of elements. Periodic classification of elements. देखिए हम यहाँ पे पढ़ते थे अब पढ़ेंगे, ठीक है, पढ़ते थे, मैं कुछ नहीं कहूँगा, हम पढ़ेंगे यहाँ पे इस चैनल पर। Periodic classification of element no change, कुछ भी चेंज नहीं किया जो का तो चैप्टर, जो कि बहुत अच्छी बात है। अगर आप पढ़ते हो इसको और समझ में आने लगता है तो बहुत ही अच्छा चैप्टर है, ठीक है, बहुत ही अच्छा चैप्टर है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। तो ज़्यादा तो चैप्टर नहीं ख़त्म किए गए, ज़्यादा टॉपिक नहीं ख़त्म किए गए। चैप्टर फर्स्ट हमारा जो का तू है, सेकंड जो का तू है, जो चैप्टर थर्ड की बात करते हैं वो भी लगभग जो का तो सही है, यहाँ पर दो टॉपिक ख़त्म करे हैं, ठीक है। कार्बन एंड्स कंपाउंड में काफ़ी कुछ ख़त्म कर दिया, ठीक है। फिर हमारे पास पीरियोडिक क्लासिफिकेशन है जिसमें कोई चेंज नहीं किया गया, ठीक है। इसके बाद हम बात कर रहे हैं, करेंगे बायोलॉजी की, कि उसमें क्या क्या पोर्शन डिलीट हुआ है, बायोलॉजी में क्या क्या पोर्शन है और क्या क्या रिमूव कर दिया गया। सबसे पहला चैप्टर है हमारे पास लाइफ प्रोसेस, कुछ भी चेंज नहीं किया है, जो का त्यो आपका चैप्टर है, पूरा का पूरा आपको पढ़ना है इसको, ठीक है। फिर बात करते हैं चैप्टर टू की। देखिए चैप्टर में आपके एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग चैप्टर नंबर मैच नहीं होंगे। मैंने क्या किया है, chemistry चैप्टर अलग कर दिए, बायोलॉजी के जो चैप्टर थे आपके वो अलग कर दिए, जो फिजिक्स के चैप्टर है मैं वो अलग करके बताऊंगा आपको, ओके। ये आपके जो चैप्टर है सब बायोलॉजी के चैप्टर होंगे। तो चैप्टर टू जो होगा आपका control and coordination in animals and plants, वो पूरा रिमूव कर दिया गया है। जो ट्रोपिक मूवमेंट इन प्लांट्स पढ़ते थे हम, introduction of hormone, introduction of plant hormone पढ़ते थे हम, वो ख़त्म कर दिया गया है आपका, ठीक है। इसमें से ये पूरा चैप्टर आपका ख़त्म कर दिया गया है, chapter two control and coordination and plants. फिर हम बात करते हैं चैप्टर थ्री की, how do organisms reproduce, इसमें कोई चेंज नहीं किया गया है, जो का तो चैप्टर है आपका ये, आपको ये चैप्टर पूरा पढ़ना है। फिर हम बात करते हैं हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन की। पहली बात तो ये है यहाँ पे कि यहाँ पे जो बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ एवोल्यूशन था वो यहाँ पर ख़त्म कर दिया गया है। और अगर इस चैप्टर को हम अगर कहें हेरिडिटी तो कुछ गलत नहीं होगा, इस चैप्टर को अगर हम हेरिडिटी बोल दें तो कोई गलत नहीं होगा। तो बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ एवोल्यूशन खत्म कर दिया, एक ही चीज़ रह गई हेरिडिटी आपको जो पढ़नी है, ओके। बात करते हैं हम sustainable sustainable management of natural resources. ये चैप्टर में आपको केवल जो आपके स्कूल में इंटरनल असेसमेंट होंगे वो चैप्टर यही आएगा आपका स्कूल में, बोर्ड में नहीं आएगा, ठीक है। तो ये भी आपको पढ़ना है, भले ही स्कूल में आए या बोर्ड में, पढ़ना तो है, ओके। फिर हम बात करेंगे और एनवायरनमेंट, इसमें से भी कोई चीज़ नहीं किया है, बड़ी अच्छी बात है, ठीक है। हम इस चैप्टर को पूरे को पढ़ेंगे। तो बायोलॉजी में से इतना पोर्शन है जो डिलीट किया गया है। फिर हम बात करेंगे अब फिजिक्स की। में फिजिक्स में क्या क्या डिलीट किया है, फिजिक्स वाले पोर्शन के, फिजिक्स में क्या रिड्यूस हुआ है और क्या रह गया है। चैप्टर वन की हम बात करेंगे लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, इस चैप्टर में कोई चेंज नहीं हुआ है, जो का त्यो चैप्टर है, कोई भी चेंज यहाँ पे नहीं है। फिर हम बात करते हैं the human eye and the colourful world, यहाँ पे देखो बहुत बड़ा चेंज हुआ है। Functioning of eye lenses, In eye, defect of vision बहुत ही अच्छा टॉपिक था ये डिफेक्ट ऑफ विजन का। आपके यहाँ पे दो तरह के डिफेक्ट होते थे मेनली, एक मायोपिया और एक हाइपरमेट्रोपिया। मायोपिया को हिंदी में क्या बोलते थे हम? निकट दृष्टि दोष। और हाइपरमेट्रोपिया क्या बोलते थे? दूर दृष्टि दोष। मायोपिया में क्या है? मायोपिया में जो पास वाली चीज़ें हैं तो दिखती थी साफ साफ, लेकिन दूर वाली नहीं दिखती थी। और हाइपरमेट्रोपिया में दूर वाली तो दिखती थी लेकिन पास वाली चीज़ें क्लियर नहीं दिखती थी। जो डिफेक्ट है हम इनको कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस है, मायोपिया कॉनकेव से और हाइपरमेट्रोपिया कॉन्वेक्स से सही कर लेते थे, ठीक है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं, ऐसे तो नहीं बता पाने के वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो ये सब आप यहाँ पे नहीं पढ़ोगे, ये सब चीज़ें यहाँ पर नहीं पढ़ोगे, नहीं पढ़ोगे। देखिए application of spherical mirror and lenses, ये भी आप यहाँ नहीं पढ़ोगे। Electric generator, DC current, AC current, वो भी आप यहाँ पे नहीं पढ़ोगे। क्या एडवांटेज थी एसी की और डीसी की, ठीक है, वो भी आप यहाँ पे नहीं पढ़ोगे। आपको पता है ना आपके घरों में कौन सा करंट होता है, लाइन से जो आता है ये एसी करंट होता है, ठीक है। आप ये सब एडवांटेज इनकी नहीं पढ़ोगे। Chapter five, source of energy, different form of energy, conventional and non conventional. Conventional जैसे कि आप एक बार यूज़ कर ली तो कर ली, आप उसको रिन्यू नहीं कर सकते। नॉन कन्वेंशनल, ठीक है, आप कर सकते हो बार बार एनर्जी को, उसको जैसे विंड होगी, ठीक है, थर्मल, थर्मल पावर होगी। और आपके पास सोर्स ऑफ एनर्जी है आपके पास, जो कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल थी आप नहीं पढ़ोगे। फिर फॉसिल फ्यूल है आपके पास, नहीं पढ़ोगे। सोलर एनर्जी पढ़नी चाहिए थी लेकिन नहीं पढ़ोगे। बायोगैस नहीं पढ़ोगे। विंड, वाटर, ये सब कुछ आप टिडल एनर्जी, टिडल एनर्जी नहीं पढ़ोगे। रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी नहीं पढ़ोगे, ठीक है। ये तो आपका पहले बता दिया आपका। Conventional means non renewable, non conventional means renewable, ठीक है। इसमें आपका रिन्यूएबल वर्सेस नॉन रिन्यूएबल था, आप ये नहीं पढ़ोगे सब कुछ, ठीक है। तो देखिए काफ़ी कुछ है जो आपको यहाँ पे नहीं पढ़ना, लेकिन आपको मैं एक सलाह दूंगा कि आप एग्जाम के लिए तो पढ़ लोगे, चलो जो आपके एग्जाम के लिए पढ़ना आप अकॉर्डिंग टू Syllabus आप पढ़ लो, लेकिन आपको अपने लिए और, जैसे आप 10th से 11th में आओगे, आपको उन सब के लिए ये सब चीज़ पढ़ना, एक बार तो कम से कम सब पढ़ना, पूरी एनसीईआरटी बुक। वहाँ पे मत देखना कि ये मेरे Syllabus में है या नहीं है, क्योंकि जब बच्चा, जब बच्चा 10th पास करता है, और ये देखो ऐसा नहीं है कि आपका Science में ही होगा सब कुछ ही है, आपका मैथ्स में डिलीट होगा, ठीक है, आपका और भी सब्जेक्ट होंगे उनमें डिलीट होगा, तो वो अपना करियर डिसाइड करता है 10th से 11th में जाके कि उसको क्या लेना है। कोई कहता है बायो, कोई कहता है मैथ्स, ठीक है। बायो इसलिए लेता है कोई कि मेरी तो बायो स्ट्रॉन्ग है और मैथ्स मेरा कमज़ोर है, ठीक है। तो अंतर कभी-कभी यही आता है कि वो बच्चा 10th में नहीं पढ़ पाता पूरा, ठीक है, कोई सब्जेक्ट कमज़ोर रह जाता है उसका। लेकिन अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर अगर आप इस तरीके से पढ़ोगे तो आपके तो लगभग लगभग सारे सब्जेक्ट ही कमज़ोर रह जाएंगे, ना, क्योंकि जो आपका नेक्स्ट ईयर है, आई होप वहाँ पे तो आपका सारा Syllabus ही होगा, 11th में भी और 12th में भी, ठीक है, सारा Syllabus ही होगा, वहाँ तो कुछ कटने का नहीं। तो आपको ये जो कटा है यहाँ पे Syllabus वो पढ़ना, वो भी पढ़ना है, जो नहीं कटा है वो भी पढ़ना है, ठीक है। हालाँकि मैंने आपसे कहा एग्जाम के लिए आप तो वही पढ़ो जो आपके Syllabus में है, ठीक है। ओके, आज के लिए हम इतने ही रखते हैं, ठीक है।